हमारी प्रिथ्वी अपने आप में एक अजूबा है जो प्रकृती के संतुलन से चलती है। सदियों से हम जीवाश्म इंधन पर निर्भर रहे हैं, जो सीमित संसाधन हैं और हमारे वायुमंडल को प्रदूशित करते हैं। लेकिन अब एक नई युग की शुरुवात हो रही है। सूर्य, हवा और पानी से प्राप्त रिन्यूएबल एनर्जी एक स्वच्छ और स्थाई विकल्प प्रदान करती है। जरा सोचिए, एक ऐसी दुनिया की जहां उर्जा का प्रवाह कभी खत्म न हो, जो हमारे घरों और शेहरों को बिना पर्यावरन को नुकसान पहुंचाए, उर्जा देती रहे। रिन्यूएबल एनर्जी की और बरना सिर्फ पर्यावरन की ज़रूरत नहीं है, बलकि यह एक सुनहरा अवसर है, एक ऐसे सस्टेनेबल और न्याय संगत दुनिया की निर्मान का अवसर। सरकारों, व्यवसायों और व्यक्तियों सभी को अपनी भूमी का निभानी होंगी। रिन्यूएबल एनर्जी को अपना कर हम केवल उर्जा का स्रोथ ही नहीं चुन रहे हैं। हम अपने ग्रह के लिए एक बहतर भविश्य चुन रहे हैं। रिन्यूएबल एनर्जी को क्लीन एनर्जी कहा जाता है। लेकिन क्लीन एनर्जी सोर्सेस का भी पर्यावरन पर असर पड़ सकता है। उदाहरण के लिए विंड एनर्जी को ही लें. विंड टर्बाइन्स से कोई उत्सर्जन नहीं होता है, लेकिन उनके निर्माण से जीवों के आवाज प्रभावित हो सकते हैं. बक्षी और चमगादर टर्बाइन ब्लेड्स से टकरा सकते हैं. सोलर एनर्जी भी चुनौतियां पेश करती है. बड़े सोलर फार्म्स के लिए ज्यादा जमीन की जरूरत होती है. हाइड्रो पावर, रिन्यूवल एनर्जी का एक शक्ति शालीस रोध है, लेकिन इसके एकोलोजिकल परिणाम भी हो सकते हैं. डैम्स नदियों के बहाव को बदल सकते हैं. जरूरी है कि इन प्रभावों को कम से कम किया जाए और फायदों को बढ़ाया जाए. हमें नई तक्निकों को भी अपनाना होगा. संभावित प्रभावों को समझ कर और उन्हें कम करके, हम अपने ग्रह की रक्षा करते हुए प्रक्रिदी की शक्ती का उप्योग कर सकते हैं. Renewable Energy Sector किसी भी अन्यक्षेत्र की तरह नियमों और कानूनों के दाएरे में काम करता है. ये नियम सुरक्षा सुनिष्चित करने, पर्यावरण की रक्षा करने और उचित प्रतिस्पर्धा को बरहावा देने के लिए बनाए गए हैं. इनका पालन करना केवल एक विकल्प नहीं है, बलकि एक आवश्शक्ता है. इन नियामक बाधाउं से पार पाना चुनौती पूर्ण हो सकता है, लेकिन यह सुनिष्चित करने के लिए जरूरी है कि परियोजनाओं को जिम्मेदारी से विक्सित किया जाएं. इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स, क्वालिटी और सेफ्टी बनाय रखने में महत्पूर्ण भूमिका निभाते हैं. यह स्टैंडर्ड्स कई खेत्रों को कबर करते हैं. इसमें Renewable Energy Equipment का Design और निर्मार्ण, Installation Practices और Grid Connection Requirements शामिल हैं. इन स्टैंडर्स का पालन करके यह सुनिष्चित किया जाता है कि Renewable Energy Systems विश्वसनी हैं, सुरक्षित हैं और अपेक्षा के अनुरूप कार्य करते हैं. Regulatory Compliance एक सतत प्रक्रिया है. जैसे जैसे तक्नीक आगे बढ़ती है और नई चुनौतियां सामने आती हैं, नियम और स्टैंडर्स भी लगातार बदलते रहते हैं. Renewable Energy सेक्टर में लंबी अब्ध की सफलता सुनिष्चित करने के लिए इन परिवर्तनों के बारे में जानकारी रखना जरूरी है. Renewable Energy अपने आप में Sustainability के बारे में है. यह उन संसाधनों का उप्योग करने के बारे में हैं, जो प्राकृतिक रूप से पुन उत्पन्न होते हैं. लेकिन Sustainability केवल उर्जा के स्रोथ से कहीं आगे तक जाती है. यह Renewable Energy प्रॉजेक्ट के पूरे जीवन चक्र पर विचार करने के बारे में हैं. Solar Panels, Wind Turbines और अन्य Renewable Energy उपकरणों के निर्मान के लिए उर्जा और संसाधनों की आवश्यक्ता होती हैं. यह सुनिश्चित करना जरूरी है कि यह प्रक्रियाएं जितना हो सके उतना Sustainable हों. इसका मतलब है Recycled Materials का उप्योग करना, कचरा कम करना और उत्सर्जन को कम करना Renewable Energy उपकरणों के परिवहन का भी परियावरन पर प्रभाव पड़ सकता है. उत्सर्जन को कम करने वाले परिवहन साधनों का चयन करना महत्वपून है. हमें Renewable Energy उपकरणों के End of Life Management पर भी विचार करने की आवश्यक्ता है. कचरे को कम करने के लिए, Recycling कार्यक्रम और जिम्मिदारी पूर्ण निपटान के तरीके बहुत जरूरी है. सस्टेनबिलिटी कोई मन्जिल नहीं है, बलकि एक यात्रा है. अपनी कार्य प्रणालियों में लगातार सुधार और अपने Environmental Footprint को कम करने का प्रयास करके, हम यह सुनिश्चित कर सकते हैं कि Renewable Energy वास्तव म अपने नाम को सार्थक करें.